हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर के बारे में। वैसे तो वीडियो एडिटिंग के लिए बहुत सारे आपको सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे, लेकिन उनमें से picsart भी एक है जो खास है। picsart को आज वीडियो एडिटिंग को कंप्लीट ट्यूटोरियल हम इस वीडियो लेक्चर पर देखेंगे, कैसे हम इस टूल्स का यूज़ करते हैं और इन टूल्स का यूज़ करके अपने वीडियोज़ को और परफेक्ट और मिक्चोर बनाकर हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, चलिए मोबाइल स्क्रीन पर चलकर देख लेते हैं कैसे हम वीडियो एडिट करते हैं, step by step basic step से समझ लेते हैं। हम मोबाइल स्क्रीन पर picsart पर क्लिक करके कुछ हमें इस तरह से इंटरफेस होगा। एडिट फ़ोटो पर क्लिक कर लेंगे और एडिट फ़ोटो पर क्लिक करके हम देख लेंगे कुछ इस तरह से हमें फ़ोटो लेने के लिए हमें सेंड कर दिया जाएगा। फ्रेंड्स, यहाँ हम गैलरी सेलेक्ट कर लेंगे और गैलरी पर जाकर एक फ़ोटो अपने मनपसंद ले लेंगे जिस पर हम फ़ोटो एडिटिंग सीखेंगे। फ्रेंड्स, हम आज उन टूल्स को सीखेंगे जो हम पार्ट फर्स्ट पर छूट गए थे। टूल्स के सभी ऑप्शन को तो हमने पहले भी वीडियो पर सीख लिया है। जो बचे ये effect and ratchet and stickers, cutouts, ये बचे हुए टूल्स को हम इस वीडियोस पर कवर करेंगे। फ्रेंड्स, इसमें इफेक्ट को पहले सीख लेते हैं। देखिए, इस पर आप वेरियस टाइप्स के इफेक्ट अपने फ़ोटो पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप वेरियस वेरियस टाइप्स के इफेक्ट आपको दिए गए हैं। आप अपने मन मुताबिक जो आपको अच्छा लगता है उस इफेक्ट को अप्लाई करके एक बेहतर सुडौल आप दे सकते हैं रूप इसको अपने फ़ोटो को। फ्रेंड्स, अब इसे हम देख लेते हैं नेक्स्ट टूल को। यहाँ पे ऑटो है, स्मूथनेस है। ऑटो में हम करेंगे तो ऑटोमेटिक इसमें आपकी स्मूथनेस फ़ोटो की आपकी जो ब्यूटी है स्मूथ स्मूथ कर देगा, ये ऑटोमेटिक कर देगा। और मैनुअली करना है तो आप मैनुअली भी इसको मैनेज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह से आप देख सकते हैं जिसमें ये ये ब्यूटी आ रहा है, लेकिन यह गोल्ड का साइन है, इस पर हमें कुछ पे करना होगा इसे लॉक खोलने के लिए, लेकिन हम इसको यूज़ नहीं करेंगे। स्मूथनेस, वैसे भी इतने टूल अनलॉक हैं जिनके थ्रू हम अपने फ़ोटो को बेस्ट एडिट कर सकते हैं। स्मूथनेस में ऑटो है, ऑटो में ऑटोमेटिक इस स्मूथनेस कर देगा, अथवा हम मैनुअली में ले जाकर मैनुअली रूप से कर सकते हैं। और अर्श का काम है उसको मिटाना, अगर ज़्यादा हमसे अर्श मैनुअली हमने वो कर दिया है, मिटा दिया है, तो उसको जो है मैनुअली जो भी मिस्टेक हुई है तो उसे हम अर्श से मिटा सकते हैं। फ्रेंड, इस तरह से स्मूथनेस हम जो है दे दिया है। अब फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट टूल देखेंगे, फेस फिक्स। इस तरह से आप इसको हम मैनुअल भी कर सकते हैं और इसको हम फिक्स मैनुअल ही कर सकते हैं और इसको राइट कर देंगे। अब नेक्स्ट टूल को हम सीखेंगे फ्रेंड्स, इसको डिस्कार्ड कर देंगे, अप्लाई नहीं करेंगे। अब नेक्स्ट टूल को देख लेते हैं। यहाँ से इफेक्ट आप वेरियस टाइप के स्टिकर्स ले सकते हैं, इनको अप्लाई कर सकते हैं अपने फ़ोटो पर, अपने वॉल पर, जहाँ पर भी आप अपने अकॉर्डिंग इसको अप्लाई करना चाहें, जहाँ पर भी आप एडजस्ट करना चाहें वैसे एडजस्ट कर सकते हैं।
अब कटआउट देख लेते हैं फ्रेंड्स। कुछ इस तरह से पर्सन का कटआउट करना हो, फेस कटआउट करना हो, जो भी कटआउट करना हो आप कर सकते हैं। मैनुअली कटआउट करना हो आप कर सकते हैं। कटआउट करने से इस फोटो पीएनजी के फॉर्म में हो जाएगी, यानी ये फ़ोटो किसी भी बैकग्राउंड के साथ एडजस्ट हो जाएगी। इस तरह से आपको कुछ देखने को मिल जाएगा फ्रेंड्स। इस फोटो को हम कहीं भी ले जाकर कहीं भी किसी बैकग्राउंड के साथ एडजस्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स इस तरह से हमने इसको सीख लिया है। अब नेक्स्ट टूल को सीखेंगे फ्रेंड्स, टेक्स्ट। हाँ, टेक्स्ट ये फिट के ऑप्शन में देखिए इस तरह से बैकग्राउंड में यह फिट हो जा रहा है। तो आप अपने हिसाब से कहीं से भी बैकग्राउंड डाउनलोड करके अपने फ़ोटो को पीएनजी के फॉर्म में बनाकर आप उसका बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप बैकग्राउंड भी यहाँ से ले सकते हैं। आप जो स्टेप मैं फॉलो कर रहा हूँ वो स्टेप फॉलो करके आप वैसे ही आप बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। फ्रेंड्स इस तरह से ये ऑप्शन काम करता है। आपने देख लिया और शायद आई होप आपने सीख भी लिया है। फ्रेंड्स यहाँ से भी बैकग्राउंड आप ले सकते हैं। गैलरी से आपने जो बैकग्राउंड डाउनलोड कर रखा है अपने गैलरी पर, वो बैकग्राउंड भी यहाँ से ले सकते हैं। फ्रेंड्स इस तरह से हम बैकग्राउंड यहाँ से भी चूज़ कर सकते हैं इमेजेस से। फ्रेंड्स इस तरह से इस टॉपिक को भी हमने कवर कर लिया है। अब हम देखेंगे कटआउट में पर्सन कटआउट करेंगे तो पर्सन पूरा पर्सन व्यक्ति कटआउट हो जाएगा और फेस करेंगे तो फेस हो जाएगा। फ्रेंड्स इस तरह से हम जो भी चाहे जो भी चाहें वो कटआउट कर सकते हैं। ये पर्सन अब फेस पर हम करेंगे तो ये चेहरा बस कटआउट होगा और कुछ भी इसके अलावा कटआउट नहीं होगा। क्लॉथ में केवल कपड़े कटआउट हो जाएंगे, बाकी और कुछ भी नहीं होगा। अगर हम इसको सेव करते हैं तो सब कुछ गायब हो जाएगा, केवल कपड़े कपड़े बचेंगे। ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरह से आपको शो होगा। आप यहाँ पे किसी और का सर और किसी और का हैंड लगाकर आप किसी और की पिक बना सकते हैं। आपके टूल्स का नॉलेज होगा तो आप किसी भी तरह से मॉडिफाइड कर पाएंगे। टेक्स्ट, टेक्स्ट में आप किसी भी तरह का टेक्स्ट अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं कहीं पर भी। अब आप अपने हिसाब से कहाँ पर करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। फ्रेंड्स आप और भी बेहतर और बेटर लुक दे सकते हैं। टेक्स्ट को कितना स्ट्रोक देना है, कितना ऑपोसिटी देना है, कितना शैडो देना है, कितना बेंड करना है, आप मन मुताबिक फॉन्ट चूज़ कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से एडजस्ट करके इस टेक्स्ट को अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पर भी आप अप्लाई करना चाहते हैं। फ्रेंड इस तरह से ये टेक्स्ट का ऑप्शन काम करता है। आई होप आपने इस ऑप्शन को भी सीख लिया होगा। फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कलर, अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं इस तरह से हम कलर चेंज कर सकते हैं, जो भी कलर हमें चेंज करना हो।
Friends add photo, add photo में इसका मतलब है कि एक फ़ोटो के ऊपर दूसरी फ़ोटो ऐड करना, यानी कि इस फ़ोटो को भी हम ऐड कर सकते हैं। जहाँ पर भी ऐड करना चाहें आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिए। आपको इस टूल्स का पता होना बहुत आवश्यक था। ये फ्रेंड्स रेशियो क्रॉप करने के लिए अकॉर्डिंग टू रेशियो आप यूट्यूब के लिए, फेसबुक के लिए, इंस्टाग्राम के लिए, जिसके लिए भी क्रॉप करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग क्रॉप कर सकते हैं फ़ोटो को। ये हो गया फ्लिप रोटेट। आप फ्लिप रोटेट इधर लेफ्ट राइट अप डाउन ऐसे रोटेट कर सकते हैं। शैडो, इस तरह शैडो इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। फ्रेंड्स इस तरह से हमने यहाँ तक समझ लिया है। अब हम समझेंगे फिट ऑप्शन को। फिट ऑप्शन को हमने जैसे दिखाया था ये बैकग्राउंड में फिट हो जाएगा, यानी फ़ोटो अगर पीएनजी फॉर्म में रहेगी तो बैकग्राउंड शो करेगा, या गैलरी से बैकग्राउंड लेकर पीएनजी फ़ोटो को ऐड कर सकते हैं, या फिर जो भी फ़ोटो को फिट करेंगे तो वो बैकग्राउंड में ऐड हो जाएगा। बैकग्राउंड को हम चेंज भी कर सकते हैं। ब्रशेस, ब्रशेस के अकॉर्डिंग आप यहाँ से वेरियस टाइप्स के ये स्टिकर्स को अप्लाई कर सकते हैं मैनुअली। जब इस पर आप मूव करेंगे तो इस तरह से कुछ स्टार बन जाते हैं, इस तरह से स्टार बन जाते हैं और इसे आप अर्थ से मिटा सकते हैं। फ्रेंड इसे हम डिस्कार्ड करेंगे और नेक्स्ट टूल सीखेंगे। बॉर्डर, बॉर्डर आप कैसे देना चाहते हैं फ्रेंड्स, बॉर्डर कितना बड़ा कितना बढ़ाना चाहते हैं, कितना घटाना चाहते हैं, ये अपने अकॉर्डिंग मन मुताबिक आप चूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। मास्क, मास्क पे आप इसके अपने अकॉर्डिंग ये जितने आपको दिख रहा देख रहे हैं shadow, rainy and ripple, prism, कैसा आप देना चाहते हैं इसको आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। आपको टूल्स का नॉलेज होगा फ्रेंड्स तो आप अपने हिसाब से फ़ोटो को और भी बेटर लुक दे सकते हैं। आप इसका क्रिएटिविटी से और भी बेहतर कई तरीके से इसको एडिट कर सकते हैं। केवल और केवल हमें टूल्स का पता होना आवश्यक है, इस क्योंकि टूल्स इंपॉर्टेंट है। टूल पता हो जाएगा तो आप किसी भी तरह से आप अपने हिसाब से एडिट कर सकते हैं। फिर किसी भी एक फ़ोटो को नहीं आप हज़ार फ़ोटो एडिट कर पाएंगे। ड्रा, ड्रा से आप कुछ भी यहाँ ड्रा कर सकते हैं। मैनुअली ड्रा करिए और इसको अर्थ से मिटा भी सकते हैं। टेक्स्ट ब्रश से टेक्स्ट ब्रश से टेक्स्ट लिख सकते हैं, इस तरह से कुछ। यहाँ पे हमें इंटर करना था, मैंने इंटर नहीं किया था। इसको हम डिस्कार्ड करेंगे और लेंस को समझ लेते हैं। लेंस जो है फ्रेंड्स, हम लेंस इंटर कर सकते हैं लेंस के टूल से। जितने टाइप्स के लेंस हैं इस तरह से कुछ इफेक्ट आएगा, इस तरह से इफेक्ट हम दे सकते हैं। कुछ इस तरह से इफेक्ट आएगा फ्रेंड्स, आप इसको इस तरह से इफेक्ट दे सकते हैं।
ह्यू, ह्यू में देख लीजिए आप, अपने हिसाब से हम इसको डिस्कार्ड कर देते हैं। शेप मास्क, ये देख लीजिए आप जितने में शेप देंगे, कैसा शेप देंगे और कितने, कितना शो करना चाहते हैं, ये आप शो कर सकते हैं शेप मास्क के थ्रू। वेरियस टाइप्स के शेप मास्क आपको मिल जाएंगे यहाँ पे, आपको वेरियस टाइप्स के शेप मास्क मिल जाएंगे। अपनी क्रिएटिविटी से आप वेरियस टाइप्स के फ़ोटो को एडिट कर सकते हैं इस तरह से हम इसको यूज़ करके। फ्रेम, फ्रेम से आप फ्रेम वेरियस टाइप्स के फ्रेम लोड कर सकते हैं और इस तरह से आप फ़ोटो को एक फ्रेम दे सकते हैं। इस तरह से हमने इसको एक फ्रेम दे दिया है। टेक्स्ट, इस तरह से आप कुछ भी यहाँ पे टाइप करिए और इसको अपने फ़ोटो पर लगाना चाहते हैं, जहाँ भी लगाना चाहते हैं, जहाँ पे एडजस्ट कर, एडजस्ट करना चाहते हैं वहाँ पे आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हम इस तरह से कुछ इसको हमने यूज़ किया है। कलर भी चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, ओपेसिटी कर सकते हैं, ब्लेंड कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ का फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें एडिट करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं अपने फ़ोटो एडिटिंग पर। फ्रेंड, इस तरह से हमने इसको आज सीखा, ये सारे टूल्स के बारे में हमने सीख लिया है। फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल को विजिट करने के लिए। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स, आप फर्स्ट वीडियो को देखना ना भूलें, क्योंकि उस पर भी हमने करीब 10 से 12 टूल्स का डिस्कस किया है। टूल्स के ऑप्शन का सभी हमने पार्ट फर्स्ट पर ही डिस्कस किया है। जो बचे थे टूल्स उनको हमने पार्ट सेकंड पर डिस्कस कर लिया है। फ्रेंड्स, आप पार्ट फर्स्ट में जाकर आप देख सकते हैं।